तो एलो दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं हूँ राहूल टेक्नो पंडे चल्म में अपका बहुत बहुत भागत है तो दोस्तों आज की वीडियो में हो दोस्तों बहुत इंप्रोटेंट मुद्दे पर बात करने वाले हैं तो हो आपने अगर ट्रेण टिकट बूक नहीं किया है तो इसके लिए आप चिंता बिल्कुल भी मत करिए। क्योंकि दोस्तों मैं आपको आज बताने वाला हूँ वह आज से पहले आपको किसी नहीं बताया होगा। क्योंकि दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे कि अगर आपने टिकट बुक नहीं किया है। आपका टिकट जो है आपकी रूट की जो ट्रेने है उसका टिकट आप बुक नहीं कर पाए। आप यात्रा कैसे करेंगे। दिवाली छट पुजा चाह दसरा हो हम लोग घर जाते ही जाते हैं। अगर प्लान बन गया कि हमें घर जाना है तो जाना है। फिर उसके लिए रास्ते में कैसा ही बेवधान पड़े। लेकिन जाना है भईया तो जाना है। लेकिन समस्य यह आती है दोस्तों कि इनका काउंटर जो है चार महिना पहले ट्रेनों का खुल जाता है। अब दिक्कत यह आती है कि हमारे रूट में जैसे बिहार की मान लीजिए तो बिहार की सिमिट ट्रेने जो है या हर छेत्र की ट्रेने सिमिट ही दी जाती है। जैसे मानली जिया आपका अगर घर बिहार के गया जिले में है आप अगर सर्च करते हैं तो आपको चार से पांच ट्रेने ही मिलेगी जो की पर्मनेंट रनिंग करती हैं फिर वो महाबोधी एक्सप्रेस हो चाहे पुर्वा हो पुर्वा और बहुत सारी वाइसी ट्रेने हैं जो सबता में एक यह दो दिन यह तीन दीन चलती है बाकि महाबोधी पुर्सप्रेस देली चलती है वैसे अन्य राजियों की बात कर लेता हूं तो हर राजे में दोस्तो ऐसा ही देखने को मिलता है अब यह सोचिए कि मैं लीजिए कोई फेस्टिवल जैसे दिवाली जो है दोस्तों इसकी टिकट की विक्री है जुलाई में ही पूरी हो गई कहने का मतलब है दोस्तों कि हमें द्यान बिल्कुल भी नहीं जाओ और तारा टिकट जो है फुल हो गया और अविलेबल कुछ भी नहीं है तो क्या हम घर जाएंगे या नहीं जायेंगे बिल्कुल जाएंगे दोस्तों क्योंकि भारतिये रेल्वे जो है दोस्तों पिछले दो वर्स से ऐसी सर्विश की है जिसे सुन करके आप गद-गद हो जाएंगे और आप विश्वास नहीं क चालू कब होगी यह भी मैं आपको पताऊंगा इस वीडियो में अब सोचने वाली बात यह है कि अस्पेशल ट्रेनों का टिकेट हमें कम मिलेगा तो इसके लिए दोस्तों मैं बताना चाहूंगा कि अस्पेशल ट्रेन को टिकेट है वो दिवाली के जश्ट एक मिना पहले चा पूजा और दूसरी चीज के उपर रेंड ग्रीनल कलर का सिंबल नौर्मल ट्रेन होती है उसका ग्रीन तरह का सिंबल रहेगा इससे आप पैचान पाएंगे हैं कि आप दोस्तों इसका किराया कि तोड़ा सा महगा तो होता है जेकिन दोस्तों आपको शीट मिल जाएगी और आप यात्रक कर पाएंगे क्योंकि ध्यान दीजेगा कि इसका टिकेट का जो प्राइस रहेगा दोस्तों नॉर्मल टिकेट जो हमारा 500 का आता है या 510 रुपे का इसका फेर फ्रेंड आपको लगबग स्लीपर का 1.500 रुपे एक्स्ट्रा चाइज करेगा यानि आप जो पतका टिकेट बुक कर पाएंगे तो बिल्कुल नहीं दोस्तों ये थोड़ा सा मिस्ट पॉइंट है आप फेस्टिबल जो भी ट्रेन होगी वोसमें आप तक पाल टिकेट बुक नहीं कर पाएंगे लेकिन ध्यान दीजेगा जैसे काउंटर खुलेगा एक मेना पहले या जेड़ आप यात्रा बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे ध्यान दीजेगा दोस्तों टिकेट जब भी लेंगे कंफर्म टिकेट लेंगे चाहे फिर वो आयार शेटी सी आप खुद मोबाइल से बुक कर रहे हो या कहीं साइबर से करवा रहे हैं या फिर आप अस्टेशन से बुक बार दिया जाएगा या तो फिर आपको जेंरल में जाने के लिए बोल जाएगा और आपको जाना पड़ेगा तो इस चीज़ का दोस्तों ध्यान रखिएगा कि टिकट जब भी लें तो कंफर्म टिकट लें वेटिंग टिकट के लिए बिल्कुल भी ना जाएंगे फैस्ट ट्रेन में है और ट्रेन जो है लेट हो चुकी है चार-पांच घंटा तो उसका सबसे बड़ा कारण दोस्तों यह होता है कि जैसे मालीजे कोई ट्रेन आज आठ बजे सुबह खुलने वाली है और मालीजे कि अस्पेसल ट्रेन का भी टाइमिंग आठ बजे रखा गया है तो घर घर तो जाना है लेट हो से कोई मतलब नहीं है हमें घर कैसे भी जाना है तो यह चीज़ थोड़ा सा दोस्तों मिस पॉइंटिंग है रेलवे को थोड़ा सुधार करना चाहिए